हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन Zalim Lotion के बारे में। जी हाँ, Zalim Lotion एक ऐसी मेडिसिन है जो कि पुराने से पुराने दाद, खाद, खुजली, जो रिंग वार्म होता है, स्किन पे इन्फेक्शन होता है, इन सारी चीजों को ट्रीट करने के लिए जाना जाता है। और इसका जालिम नाम इसलिए पड़ा क्योंकि इसे लगाने के बाद थोड़ा सा जलन या बर्निंग सेंसेशन भी फील होता है। तो आज हम देखेंगे Zalim Lotion के अंदर क्या मेन कंटेंट मिला होगा, क्या इसका उपयोग है, इसके काम करने का तरीका क्या है, क्या इसका लगाने का सही तरीका है, क्या इसका साइड इफेक्ट, मतलब इस लोशन की हम संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, Zalim Lotion के बारे में हम देखेंगे कि इसमें जो मेन कंटेंट होगा, जी हाँ, तीन चीजें मिली होती है। सबसे पहले एक एसिड मिला होगा, जी हाँ सही सुना, सैलिसिलिक एसिड मिला होगा, कैसिया टोरा एक नेचुरल कंटेंट मिला होगा, टिंचर आयोडीन, ये तीन चीज इस लोशन में मिले होंगे। Orichem drug and pharmaceutical Indore के द्वारा बनाया जाता है। कूल और ड्राई प्लेस में स्टोर करते हैं, सनलाइट से अवे स्टोर किया जाता है और 30 रुपए यानी कि 10 एम एल की बोतल की कीमत 30 रुपए मानी जाती है। बात करेंगे यूजेस की, तो मेनली आपका किससे रिलीफ प्रोवाइड करेगा, आपका जो इचिंग, स्किन पे इची वगैरह हो गया, रेडनेस हो गया स्किन पे, स्किन पे ड्राइनेस हो गया आपके दाद वगैरह की वजह से, उसको ठीक करेगा। साथ ही साथ जो दाद खाद खुजली यानी कि फंगल इन्फेक्शन, स्किन पे जो भी फंगल इन्फेक्शन होते हैं उसको ये Zalim Lotion ट्रीट करता है। साथ ही साथ आपके स्किन पे एंटीसेप्टिक, एंटीसेप्टिक इफेक्ट भी शो करता है, जिससे कि अदर जो हमारे सेप्सिस के द्वारा जो स्किन इन्फेक्शन होते हैं उसको भी ट्रीट करेगा। साथ ही साथ स्किन को सूथ करेगा और जो आपका स्किन इन्फ्लामेशन हुई है उसको हील करने का काम करेगा ये Zalim Lotion। बात करेंगे डियर इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की, कैसे काम करता है। तो मेनली जो सैलिसिलिक एसिड है वो आपके स्किन के जो कंडीशन है, दांत खात खुजली है, उसको क्या करेगा, कैसे ठीक करेगा डियर, स्किन को सॉफ्ट कर देगा, लूज कर देगा, ड्राई कर देगा, स्केली कर देगा, कभी-कभी स्किन को थिक कर देता है, मतलब स्किन को एसिड है एक तरह से जलाता रूप रहता है, तो उस तरीके से ये हमारा सैलिसिलिक एसिड काम करेगा। कैसिया टोरा क्या करेगा, एक ट्रेडिशनल मेडिसिन है, जी हाँ आयुर्वेदिक मेडिसिन है, जो कि आपके स्किन कंडीशन जैसे लेप्रोसी हो गई, दांत खात जो रिंग वॉर्म गोल तरीके से जो दाद होता है, रिंग वॉर्म इन्फेक्शन को ऑप्थेल्मिक और स्किन डिजीज में ये बहुत ही उपयोगी साबित होता है कैसिया टोरा। बात करेंगे टिंचर आयोडीन की, जी जो कि आपका आयोडीन कंटेन करता है और एज अ एंटीसेप्टिक की तरह काम करता है, स्किन पे बहुत ही अच्छा इफेक्ट दिखाने का काम करता है। सो डियर स्टूडेंट आगे देखते हैं डायरेक्शन फॉर यू। जी हाँ, तो इस लोशन को अपने डॉक्टर के सलाह के बाद ही जैसे उसे आपको बोला है उसी हिसाब से आपको लगाना चाहिए। साथ ही साथ इसको कॉटन या स्वैब से यानी कि रुई वगैरह से इसको अफेक्टेड एरिया पे लगाना चाहिए और हवा में रह के लगाना चाहिए, क्योंकि ये जलन कॉज करता है, थोड़ा सा बर्निंग सेंसेशन कॉज करता है।
बात करेंगे प्रिकॉशन की, तो इसे यूज करने से पहले इसका लेबल, इसका डायरेक्शन जरूर पढ़ें, बच्चों की पहुंच से इसे दूर रखें। साथ ही साथ अगर आपकी स्किन ब्रोकन है या स्किन सनबर्न यानी जली हुई झुलसी हुई है या कोई सेंसिटिव एरिया है स्किन का, तो वहां पे न लगाएं क्योंकि बहुत ज्यादा ये जलन कॉज कर सकता है डियर। साथ ही साथ अपने आईज में, अपने माउथ में इसे लगाने को अवॉइड करें क्योंकि बहुत ज्यादा आपको प्रॉब्लम हो सकती है डियर। फिर बात करेंगे कुछ कॉमन साइड इफेक्ट की, तो Zalim Lotion लगाने के बाद बर्निंग सेंसेशन है ना, जलन, जालिम नाम ही है क्योंकि ये जलन बनाएगा, जलन कॉज होगा, रेडनेस हो जाएगी स्किन की, ये कुछ कॉमन साइड इफेक्ट है। सो डियर स्टूडेंट, ये था आपका Zalim Lotion. जी हाँ, एक ऐसा लोशन जो स्किन पे जो पुराने से पुराना दाद, खाद, खुजली, रिंग वॉर्म इन्फेक्शन, स्किन पे रेडनेस, इची होना, ये सारी समस्याओं को ट्रीट करने के लिए जाना जाता है और इसका असर भी देखने को मिलता है। तो इस वीडियो में Zalim Lotion के बारे में आपने सीखा। अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला सिरप, अगला टैबलेट किसके बारे में बताए उसे भी जरूर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और मेडिसिन की जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक डली हुई है, उसे भी जरूर विजिट कीजिएगा। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much dear, all the very best.